Hello everyone, this is Amit Pandey, welcome to our platform Doubtnut. तो कैसे हैं आप लोग बच्चों? आज की इस क्लास की हम बात करें तो आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा चैप्टर जो है जिसका नाम है डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स का चैप्टर नंबर वन है ये, और बहुत ही प्यारा चैप्टर है, इसका हम One Shot करने वाले हैं। तो आज आप सबका जो है डेवलपमेंट होने वाला है। अच्छा, मैं अगर चैप्टर, मैं हमेशा बोलता हूं आपको जब भी चैप्टर को शुरू करो तो चैप्टर की हमेशा जो आउटलाइन है ना उसे क्लियर करो पहले, क्या चैप्टर बोलना क्या चाहता है। तो ये वन वर्ड का जो एक है ना, वन वर्ड का ही है बेसिकली पूरा जो चैप्टर है, है ना, वन वर्ड का डेवलपमेंट है ना। अब डेवलपमेंट का आप में से सब मतलब जानते होंगे, विकास है ना, कोई प्रॉपर डेफिनेशन जानता हो या ना जानता हो, लेकिन ये जानते होंगे डेवलपमेंट क्या होता है, विकास होना। सो देखो जो फर्स्ट पॉइंट है, ये जो ऑलरेडी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है, ऑलरेडी मैंने एक्सप्लेन किया, देखो पढ़ के देखो, आप खुद से पढ़ा करो पहले, ठीक है ना, फिर प्रोसेस किया करो और फिर जब लेक्चर है उसको सुनो तो वो अच्छे से समझ में आएगा। मैं हमेशा बोलता हूं कि जब भी कोई चैप्टर पढ़ो तो पहले से पढ़ के आया करो उसे, ठीक है ना। चलिए, तो देखो पहला पॉइंट दे रखा है, different persons can have different developmental goals. तो मैंने आपको बताया अभी, जस्ट मैंने अभी अभी बताया कि हम सबके लिए जो डेवलपमेंटल गोल्स होते हैं वो डिफरेंट होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो दूसरा पॉइंट है ना बहुत ही इंटरेस्टिंग सा है, इसको हम एग्जाम्पल के साथ में जो है समझेंगे। दूसरा बोला है कि what may be development for one may not be development for the others. मतलब कोई एक चीज, वो जो सेम चीज है वो क्या पता आपके लिए डेवलपमेंट हो लेकिन दूसरे के लिए डेवलपमेंट नहीं है, उसके लिए वो काइंड ऑफ एक डिस्ट्रक्टिव है, मतलब उसके लिए वो बर्बादी का कारण बन सकता है। इसका मैं बहुत ही एक प्यारा सा एक एग्जाम्पल देता हूं कि जैसा आपने देखा होगा डैम्स बनते हैं, डैम्स जो बांध बनते हैं, डैम्स क्यों बनते हैं तो आपको पता होना चाहिए जो रिवर होती है उसका फ्लो, उसका जो फ्लो होता है उसको चेंज करने के लिए या फिर उसके फ्लो को कंट्रोल करने के लिए बड़े बड़े डैम्स बनाए जाते हैं। और आपको ये भी पता होना चाहिए डैम, डैम्स में होता क्या, बेसिकली रिजर्वायर होते हैं बहुत बड़े बड़े, जिसमें पानी भरा होता है, है ना। अब होता क्या है, जहां डैम्स बनते हैं ना तो वहां पर जो एक पर्टिकुलर जो पॉपुलेशन रह रही होती है, ठीक है, उसको जो है शिफ्ट किया जाता है एक जगह से दूसरी जगह पे, क्योंकि वहां पर आ, क्या होता है काइंड ऑफ बाढ़ वाड़ ना आ जाए कहीं, या फिर पानी आता है वहां पे, तो जब पूरा पानी वानी आएगा तो वहां पे गांव वांव डूब सकते हैं, तो गांव की पूरी की पूरी जो पॉपुलेशन है उसको उनको शिफ्ट किया जाता है, एक मास माइग्रेशन होता है एक जगह से दूसरी जगह पे। अब यहाँ पे देखो, अगर हम बात करें नेशनल इंटरेस्ट की, है ना, अगर हम बात करें वहां पे रह रहे उस पूरे वो, वो जो पूरा डिस्ट्रिक्ट है वहां पर पांच लाख दस लाख लोग रह रहे हैं, उनके अगर इंटरेस्ट के हिसाब से देखें तो ये फायदेमंद डील है, है ना, it's a beneficial deal. क्यों? क्योंकि भैया अगर यहाँ पर बांध बन जाता है तो यहाँ पर लाखों जो मेगावाट जो है बिजली बनेगी, है ना, और जब बिजली बनेगी, इलेक्ट्रिसिटी बनेगी तो सबको मिलेगी, तो सबका फायदा है इसमें, सबका विकास है इसमें, सबका डेवलपमेंट है। लेकिन एक बात बताओ, जो लोग वहां पर रह रहे थे सालों सालों से रह रहे थे, दस दस बीस बीस पचास साल सौ साल से रह रहे थे वो, तो उनके लिए तो काइंड ऑफ वो चीज कैसे हो गई, काइंड ऑफ वो डिस्ट्रक्शन जैसा हो गया, क्या उनके लिए तो बर्बादी है ना वो चीज, है ना। तो यहां पर वही बोल रखा है कि देखो कोई भी चीज, कोई भी एक सिंगल चीज की बात हो रही है, वो सेम जो चीज है वो किसी के लिए डेवलपमेंट हो सकती है और वही जो सेम चीज है वो किसी के लिए डिस्ट्रक्शन भी हो सकता है, ठीक है ना। तो यहां पर आ, सब वही बोला ना कि कोई एक डेफिनेशन नहीं है पक्का, इसकी कोई एक पक्का डेफिनेशन नहीं है डेवलपमेंट की, ये एक डायनेमिक टर्म है जो सब अपने अपने मतलब के लिए जो है यूज करते हैं, सब अपने ही डेफिनेशन में जो है अपनी ही परिभाषा के लिए जो है इस डेवलपमेंट को अलग अलग तरीके से जो है यूज करते हैं। सिंपल is that. तो यहां पर आप बोल सकते हो कि डिफरेंट पीपल डिफरेंट गोल, आप हम अलग अलग है, हम सब अलग है, तो अलग अलग लोग हैं तो अलग अलग डेवलपमेंटल गोल्स भी हैं, सिंपल is that, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं इनकम एंड अदर गोल्स के बारे में। अच्छा, अब हम बात करते हैं कि आपने देखा होगा, वो गाना सुना होगा कि पैसा हो तो बड़ी बड़ी बातें, है ना। तो यहाँ पर ये जो पैसा है ना, और वो भी सुना होगा आपने, पैसे के ऊपर बहुत सारे गाने बने हैं, तू पैसा पैसा करती है, तू पैसे पे क्यों मरती है। तो यहाँ पर हमने पैसे को ना बहुत ऊपर रख के देखा है, और सच में पैसा जो होता है वो चीजों को बहुत आसान बना देता है, है ना। मैं ये नहीं बोलूंगा कि पैसा सब कुछ होता है, मनी इज एवरीथिंग, मैं नहीं बोलूंगा, I won't say, but हाँ यहां पर यह सच है कि पैसा जो होता है ना वो चीजों को आसान कर देता है, है ना। अब यहां पे बात हो रही है इनकम की और यहां पर अदर गोल्स के बारे में। इनकम की हम बात करें तो पैसा, भाई आपको जो इनकम है, जैसे मैं यहां पे काम कर रहा हूं तो मेरी सैलरी मिलती है, वो मेरी इनकम है, है ना। तो यहां पर इनकम के अलावा क्या दूसरी चीजें भी मैटर करती हैं डेवलपमेंट? अगर हम किसी भी कंट्री के डेवलपमेंट की बात करते हैं तो देखो यहां पर दो तीन चीजें होती हैं कि अगर हम किसी भी कंट्री के डेवलपमेंट की बात करते हैं तो उसमें दो चीजें आती हैं, there are two things. पहला है कि उसका जो काइंड ऑफ इसकी जो इकोनॉमी है देश की, अर्थव्यवस्था से हम बोलते हैं, और हम एक, एक शब्द का इस्तेमाल करते हैं, हम बोलते हैं आर्थिक विकास, इकोनॉमिक development, फाइनेंशियल डेवलपमेंट। अगर हम बात करें अर्थव्यवस्था की या फिर इकोनॉमी की बात करें तो यहां पर बेसिकली होता क्या है, यहां पर जो भी हम ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं, जो भी हम लेन देन करते हैं, जो भी हम आर्थिक क्रियाएं कर रहे हैं, जो भी हम फाइनेंशियल एक्टिविटीज कर रहे हैं, उसकी जब हम स्टडी करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं अर्थव्यवस्था या फिर इकोनॉमी, है ना। और जब आपकी सैलरी बहुत अच्छी है, आपकी इनकम बहुत अच्छी है, आपकी इनकम बढ़ रही है, मतलब है ना, लॉन्ग टर्म में जो आपका क्या हो रहा है, लॉन्ग टर्म में आपकी जो सैलरी है वो बढ़ रही है। जैसे आपकी जो पापा थे, आपके जो फादर जी थे, उनकी सैलरी दस हजार थी, फिर एक साल बाद पंद्रह हो गई, बीस हो गई। तो लॉन्ग टर्म में जो आपके पापा की क्या हो रहा है, इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है ना, आर्थिक विकास हो रहा है आपके पापा का। तो आर्थिक विकास की हम बात करें और अर्थव्यवस्था की बात करें, यानी कि हम इकोनॉमी की बात करें या फिर हम बात करें इकोनॉमिक डेवलपमेंट की बात करें, तो दोनों ही टर्म जो होते हैं रिलेटेड होते हैं, और इन दोनों ही टर्म्स का मतलब देश के विकास के लिए, देश के डेवलपमेंट के लिए जो है बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है, है ना। जैसे मैं आपको बोलूं कि आप दिन भर में कितनी कितनी इकोनॉमिक एक्टिविटीज कर लेते होगे, फाइनेंशियल एक्टिविटीज कर लेते होगे। तो जैसे आपने सुबह उठे, मम्मी ने आपको दूध लेने के लिए भेजा ब्रेकफास्ट के लिए, फिर आप गए स्कूल, स्कूल मान के चलो आप जाते हो ऑटो से, ऑटो वाले को आपने पैसे दिए, फिर आप पहुंचे स्कूल, स्कूल में लंच हुआ, लंच में आपने समोसे चाट खाए, है ना, उसमें आपने पैसे दिए। तो दिन भर में हम बहुत सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज करते हैं, है ना। और जब हम इनकी स्टडी करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, इसको ही हम बोल देते हैं इकोनॉमी, है ना। और किसी भी देश की जो इकोनॉमी होती है वो ये बताती है उस देश का कितना डेवलपमेंट हो चुका है, है ना। जैसे बोलते हैं ना, India is the India is the fifth largest economy in the world, है ना, America is the largest economy in the world. तो वो इकोनॉमी जो होती है वो बेसिकली किससे पता लगाई जा रही है कि वहां पर जो फाइनेंशियल एक्टिविटीज हो रही है वो किस लेवल पे हो रही है, ठीक है ना। तो हम किसी भी कंट्री के गोल की हम बात करेंगे तो उसका जो उसकी जो इकोनॉमी है वो बहुत मैटर करती है, और जब इकोनॉमी मैटर करती है तो वहां पर लोगों की इनकम क्या है वो भी बहुत ज्यादा मैटर करती है, ठीक है ना। तो बहुत डिटेल में बता रहा हूं मैं आपको। तो देखो जब हम बात करते हैं ना डेवलपमेंट की, तो उसमें सबसे ऊपर हम किसको रखेंगे, इनकम को रखेंगे। आपकी सैलरी कितनी, आप पैसा कितना कमा रहे हो, है ना। आप बिजनेस से कमा रहे हो चाहे किसी और चीज से कमा रहे हो, एक्स वाई जेड, पैसा कितना कमा रहे हो वो मैटर करता है। नंबर वन पर ये आता है। नंबर वन पर अगर हम किसी भी देश को अगर हम कंपेयर करना चाहते हैं तो सबसे पहले हम किसको ऊपर रखेंगे? इनकम को, नो डाउट। लेकिन हाँ, अब मेरा एक सवाल है आपसे कि सिर्फ हम इनकम को ही ऊपर रखते हैं, सिर्फ हम इनकम को ही प्रायोरिटी देते हैं, बाकी दूसरे गोल्स को भूल जाते हैं। लाइक आपके पास पैसा बहुत है, मैं बोलता हूं आपको, मैं जो है आपको दस लाख रुपए महीने दूंगा, लेकिन आपको घर से निकलने की परमिशन ही नहीं, आप घर में ही रहोगे, जिंदगी भर घर में रहोगे। मैं जिंदगी भर आपको दस लाख रुपए महीने दूंगा, आप तैयार हो जाओगे? मतलब फ्रीडम, आपकी फ्रीडम मैं छीन रहा हूं ना। मैं बोल रहा हूं कि मैं आपको पैसे दूंगा बट मैं आपकी बिल्कुल रेस्पेक्ट नहीं करूंगा। आप जहां जाते हो काम करने ऑफिस में, वहां आपकी बिल्कुल रेस्पेक्ट नहीं होती, आपकी कोई बात नहीं मानता, आपका सब मजाक उड़ाते हैं, तो ऐसा पैसा किस काम का? तो if we talk about income and apart from the income there are other goals also, है ना। तो उन गोल्स के बारे में भी हम बात करेंगे। क्या ऐसा नहीं है कि सिर्फ इनकम ऊपर है, इनकम को हम प्रायोरिटी देते हैं, ऑब्वियसली बात है, लेकिन सिर्फ इनकम ही सब कुछ नहीं होती, सिर्फ पैसा ही सब कुछ नहीं होता, पैसे के अलावा अदर गोल्स भी होते हैं डेवलपमेंट के लिए। जैसे मैं बोलूं, बस हम सबकी बात करें तो हम सब में एक कॉमन गोल होता है कि भाई बहुत पैसे कमाने हैं, या आपने सुना होगा बहुत बड़े होके मम्मी मैं बहुत ज्यादा पैसे कमाऊंगा, बहुत अमीर होऊंगा। लेकिन फिर हमें धीरे धीरे जब लाइक बड़े हो जाते हैं, ग्रो करते हैं, तो यहाँ पर होता क्या है, होता यह है कि हमारी जो और भी प्रायोरिटीज होती हैं वो सेट हो जाती हैं, है ना, पैसे के अलावा। तो उसी के बारे में जो हम बात करेंगे, ठीक है ना। तो देखो यहाँ पर, यहाँ पर देखो, तो you will notice one common thing, so what people desire are, एक मिनट थोड़ा सा रुक जाओ, pen, let me select the pen, okay. हाँ, तो you will notice one common thing, so what people desire are regular work, better wages and decent price for their crops और other product that they produce. तो बेसिकली यहाँ पे पैसे की बात हो रही है कि जैसे कोई जॉब करते होंगे तो उन्हें वो एक्सपेक्ट करेंगे उनकी सैलरी अच्छी हो, उनकी वेजेस अच्छे हो, है ना। कोई अगर किसान है, कोई फार्मर है, वो खेती करता है तो वो उसे उसका हमेशा एक डेवलपमेंट डेवलपमेंटल गोल होगा कि जो क्रॉप उसने प्रोड्यूस की है उसके उसके सही रेट मिल जाए, उसके सही प्राइस मिल जाए उसको, है ना। तो ये सारे जो है डेवलपमेंट गोल्स होते हैं, है ना। पीपल वांट्स मोर इनकम, पैसा चाहते हैं लोग, भाई पैसा ही पैसा हो, मतलब हमेशा हमने इनकम को, पैसे को ही ज्यादा प्रायोरिटी दी है, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ है देखो, हाँ, people seeks more income and beside that they also seek things like, हाँ अब यहां से पढ़ो थोड़ा सा, things like equal treatment, freedom, security and respect of others. मतलब apart from income there there are also other goals, ठीक है ना। कौन से गोल्स हैं वो कि भाई उसको रेस्पेक्ट भी मिले, फ्रीडम हो उसके पास, है ना, सिक्योरिटी हो, उसकी हेल्थ अच्छी रहे। अब एक बात बताओ, तुम बीमार रहते हो हमेशा, तुम्हें दसों बीमारी लगी हुई है, पैसा बहुत ज्यादा मिल रहा है तुम्हें, तो ऐसा पैसा किस काम का जो आपको ठीक भी ना कर पा रहा हो, ठीक है। चलिए, तो they resent discrimination, all these are the important goals. तो भाई यहां पर क्या होता है, बहुत जगह आप देखते हो कि पैसा बहुत ज्यादा होता है, काइंड ऑफ एक डिस्क्रिमिनेशन फेस करना पड़ता है, तो ये सब कोई नहीं चाहता, है ना। तो इसकी बात हो रही है कि इनकम भी होती है और अदर गोल्स भी होते हैं, ठीक है ना। चलिए, तो यहां पर मिक्स ऑफ गोल्स है, मतलब मिक्स ऑफ काफी जो गोल्स होते हैं मिक्स होते हैं, उसको सबको जब हम जोड़ लेते हैं, उसको एड अप कर लेते हैं, ऐड करने के बाद ही क्या होता है, हमारा डेवलपमेंट होता है। अच्छा, अब बात कर लेते हैं नेशनल डेवलपमेंट की। मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं कि अभी तक हमने सब इंडिविजुअल लेवल पर बात की है, लेकिन अगर national development as a collective हम बात करें कि हमारे देश का विकास क्या है, तो भाई देश में तो हजारों लोग हैं, करोड़ों लोग हैं भाई, अरबों लोग हैं यार देश की हम बात करें तो ऐसा तो है नहीं ना कि सबके गोल को हम उठाएंगे और उन सबको पूरा करेंगे। कुछ कॉमन गोल्स भी तो होते हैं ना यार। मतलब जैसे हम बात करें, एक बहुत ही नॉर्मल सा आपने डायलॉग सुना होगा कि जीने के लिए क्या चाहिए, रोटी कपड़ा और मकान। मतलब तो देश में जो लोग रह रहे हैं उनके पास कम से कम रहने के लिए घर होना चाहिए, पहनने के लिए कपड़े होने चाहिए और खाने के लिए उनके पास फूड भी होना चाहिए, है ना। तो ये बेसिक नीड्स है जो सबके पास होनी चाहिए। मतलब ये किसी के पास नहीं है तो भाई दिक्कत है, फिर वो जो देश है ना पूरा वो बेकार है, मतलब वो उसका डेवलपमेंट नहीं हो रहा है। समझ में आ गया? वैसे हमारे हजारों गोल्स होते हैं यार, फालतू के गोल्स होते हैं, लेकिन हम यहाँ पे क्या देखते हैं, यहाँ पर हम ये देखते हैं कि उस कंट्री में जो बेसिक नीड्स हैं, जो पब्लिक फैसिलिटीज हैं, जो बेसिक फैसिलिटीज हैं वो है या नहीं है, ठीक है ना। तो हम कहीं ना कहीं वो नेशनल डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं अभी। So different person could have different as well as conflicting notions of countries development. तो यहाँ पर बेसिकली लिखा हुआ है कि भाई यहाँ पे हम पर्सन, हम अलग-अलग लोगों से जाके पूछेंगे तो उनके लिए अलग-अलग मतलब है, है ना, कि आपके लिए डेवलपमेंट का मतलब क्या है। तो अलग-अलग लोगों से आप बात करोगे आपको हजारों जो है डेवलपमेंटल गोल्स मिल जाएंगे उनके, ठीक है ना। और ये काफी कॉन्फ्लिक्टिंग भी होंगे, मतलब वही बताया ना मैंने, कोई एक जो गोल है वो शायद आपके लिए डेवलपमेंटल गोल होगा, मे बी दूसरे के लिए वो डेवलपमेंटल गोल नहीं है, ठीक है ना। तो यहां पर वही है। तो यहां पर क्या होता है देखो, so how to compare different countries और स्टेट्स। तो यहां पर एक चीज बोली गई है कि हाँ, हम अलग-अलग स्टेट्स को कैसे कंपेयर करते हैं और अलग-अलग जो कंट्रीज होती हैं उनको कैसे जो है हम कंपेयर करते हैं। तो देखो, how come some, how come some countries are generally called the developed and other under developed. तो यार यहाँ पर होता है ना कि आपने देखा होगा कि वर्ल्ड बैंक ने रिपोर्ट निकाली है कि India is a developing nation, है ना, Switzerland is a developed nation, Pakistan is a under developed nation. तो ये बेसिकली कौन से क्राइटेरिया होते हैं, है ना। तो यहाँ पर उसके बारे में हम बात करेंगे। So which aspect do you, do we use to compare the different countries. तो बेसिकली हम यहाँ पर कौन से एस्पेक्ट को यूज करते हैं जब हम, जब हम कंपेयर करते हैं कि कोई देश जो है वो डेवलप्ड है, कोई अंडर डेवलप्ड है। तो यहाँ पर एक जो सबसे पॉपुलर, uh, जो एस्पेक्ट है वो है पर कैपिटा इनकम या फिर एवरेज इनकम बोल सकते हो आप, एवरेज इनकम, है ना। हम जो है किसी भी कंट्री की एवरेज इनकम, जैसे वर्ल्ड बैंक की हम बात करें तो वर्ल्ड बैंक जो है वो बेसिकली किसी भी कंट्री की एवरेज इनकम के अकॉर्डिंग जो है वो कंट्री को रैंक देता है कि किसी की अगर जो एवरेज इनकम है इतनी पर्टिकुलर जो थ्रेशोल्ड लिमिट को क्रॉस कर जाती है तो, तो वो जो देश होगा वो डेवलप्ड होगा, इतनी अगर इतने से कम इनकम है तो वो डेवलपिंग है, है ना, इतने इनकम है इससे कम है तो वो अंडर डेवलप्ड है। तो ये अलग-अलग क्राइटेरिया होते हैं और ये किस बेसिस पर वर्ल्ड बैंक निकालता है तो वो काइंड ऑफ आप बोल सकते हो आपकी जो पर कैपिटा इनकम, एवरेज जो इनकम है उसके बेसिस पर जो है निकालता है। देखो तो यहां पर लिखा क्या है, देखो, Uh, for comparing the countries their income is considered to be the one of the most important attribute, है ना। तो यहाँ पे पहली चीज याद रखना, देखो जब भी हम कंट्रीज को कंपेयर कर रहे हैं या फिर हम स्टेट्स को कंपेयर कर रहे हैं तो यहाँ पर सबसे पहले हम प्रायोरिटी किसको देंगे। देखो पैसा सब कुछ है, है ना, पैसे को हम प्रायोरिटी देंगे। समझ में आ गया? पहले देखो मतलब पैसा सब कुछ तो नहीं है, लेकिन हाँ फिर भी पैसे को हम हमेशा प्रायोरिटी देंगे जब भी हम बात करेंगे डेवलपमेंटल गोल्स के बारे में एक नेशन के।
ठीक है ना। तो यहाँ पर सबसे जो जरूरी चीज हो जाती है वो क्या हो जाती है, इनकम। अब यहाँ पर इनकम कौन सी वाली लेनी है, इनकम टोटल इनकम लेनी है, यानी कि पूरे देश की जो टोटल इनकम है वो हम लेते हैं, या फिर पर कैपिटा इनकम लेते हैं, एवरेज इनकम लेते हैं। तो यहाँ पर आंसर होगा दूसरा वाला। हम जो है बेसिकली क्या लेते हैं, जनरली जो हम पर कैपिटा इनकम लेते हैं, टोटल इनकम जो है एक सही फिगर नहीं दिखाता, क्योंकि यहाँ पर अलग अलग देश की जो अलग अलग पॉपुलेशन होती है तो इसके अकॉर्डिंग क्या होगा, जहाँ पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, इनकम भले ही कम है, तो ऑब्वियसली बात है उन देश की जो है यहाँ पर टोटल इनकम ज्यादा आएगी, है ना। लेकिन पर कैपिटा इनकम एक रियल फिगर दिखाता है कि वहाँ पर जो पर पर्सन एवरेज कितना पड़ता है, ठीक है ना। जैसे आपकी टोटल इनकम है उस, उसमें हम डिवाइड कर देते हैं पॉपुलेशन को, तो आपका एक वो जो रियल फिगर है वो आ जाता है कि हाँ इस देश में पर बंदा जो है इतना तो कमा ही रहा है, ठीक है ना। चलो तो उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं हम, इनकम ऑफ द कंट्री। तो देखो यहाँ पर क्या है, the income of the country is the income of the all resident of the country, this gives us the total income of the country. तो ये टोटल इनकम आती है। So why is the total income of the country not used to make the comparison between them? तो मैंने जस्ट अभी आपको बताया, अरे नहीं हो सकता यार, हर देश की पॉपुलेशन अलग है। एक बात बताओ, स्विट्जरलैंड जो है उसकी पॉपुलेशन मान के चलो एक करोड़ है, है ना। अब वहाँ पर लोग, लोगों की जो इनकम होगी वो भले ही कितनी भी हो, है ना, इंडिया से तो कम ही आएगी ना, क्योंकि इंडिया की पॉपुलेशन कितनी है यार, अभी जो लेटेस्ट डेटा आया है 140 करोड़ से ऊपर हो चुके हैं हम, तो ऑब्वियसली बात है उनकी इनकम, उनकी पर जो पर पर्सन इनकम होगी वो हमसे कई गुना ज्यादा होगी, लेकिन हमारी क्योंकि टोटल पॉपुलेशन ज्यादा है तो ऑब्वियसली बात है टोटल इनकम तो हमारी ज्यादा आनी है। तो आप बताओ is it the real figure? ये रियल फिगर नहीं होगा ना, नहीं है रियल फिगर, ये नहीं है। रियल फिगर कब आएगा, जब आप पर कैपिटा एवरेज इनकम जो है निकालोगे, ठीक है। चलिए <clears throat> तो यहाँ पर ये पूरा प्रॉब्लम दे रखी है, प्रॉब्लम दे रखी है यहाँ पर क्या है बेसिकली देखो, तो यहाँ पर monthly income of the citizens in 2012। तो देखो यहाँ पर देखना कंट्री ए की इतनी है, कंट्री बी की इतनी है, कंट्री इतनी है, इतनी है, इतनी है, है ना, कंट्री बी की इतनी है, इतनी है, इतनी है, इतनी है, इतनी है, है ना। जब आप एवरेज निकालोगे तो आपको जो है सही फिगर मिल जाएगा। अब ये खुद आप जो है कैलकुलेट करने ला, यहाँ पे देखो आप टेंथ के बच्चे हो तो आपको आता होगा एवरेज वगैरह कैलकुलेट करना। तो यहाँ पर जब आप करोगे ना कैलकुलेट तो आपको एक रियल फिगर जो आएगा, है ना, जो एवरेज आएगा वही जो है रियल फिगर होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक चीज जो है याद रखना हमेशा, कंट्री ए कंट्री बी। तो यहाँ पर मेन जो आ, मैं अगर बताऊँ आपको, मेन जो फोकस करना है आपको किस पर करना है, पॉपुलेशन पर। अरे भाई पॉपुलेशन जिस कंट्री की ज्यादा है ऑब्वियसली बात है उस कंट्री की जो टोटल इनकम होगी ज्यादा आएगी, बट एवरेज, एवरेज जब निकालोगे तो कम हो जाएगा वो, है ना, तो वो जो है आपको रियल फिगर दिख जाएगा, ठीक है। चलिए अच्छा, अब वर्ल्ड बैंक का क्राइटेरिया की हम बात कर लेते हैं। वर्ल्ड बैंक का जो है क्राइटेरिया क्या है, तो वर्ल्ड बैंक का सिंपल सा क्राइटेरिया है जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, ये per capita income, average income जो है उसके अकॉर्डिंग जो है कंट्रीज को जज करते हैं और उसके अकॉर्डिंग कंट्रीज को रैंक भी करते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो, हाई, देखो यहाँ पर जो है फोर इनकम ग्रुप्स हैं इनके, high, upper middle, lower middle and low होता है ना। हाई अपर, अपर क्लास की जो होते हैं बहुत ही अमीर लोग हैं, मतलब उनकी इनकम अच्छी खासी है, वो हो गए। अब यहाँ पर आते हैं भाई अपर मिडिल, मतलब मिडिल में भी एक, मिडिल में भी दो चीजें होती हैं, एक लोअर मिडिल और होते हैं अपर मिडिल, ठीक है, और यहाँ पर फिर लो। तो India continues to be a lower middle income country. तो इंडिया जो है लो तो नहीं है, लोअर मिडिल है, मतलब लोअर से एक ऊपर आती है, है ना। इंडिया ने अपना एक बना लिया अलग लोअर मिडिल। तो यहाँ पर इंडिया की जो इनकम जो है वो एवरेज इनकम जो है वो आ, काफी कम है, क्योंकि हमारी पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है। और अगर टोटल इनकम की बात करेंगे तो, तो हम बहुत आगे हैं, बट अगर हम एवरेज इनकम की बात करेंगे तो हम बहुत बहुत पीछे हैं, ठीक है ना। चलिए अच्छा, so when we look at the, हाँ तो यहाँ पर बात कर लेते हैं इनकम एंड अदर क्राइटेरिया, ठीक है। अभी हमने इनकम की बात करी और अदर क्राइटेरिया के बारे में भी बात करेंगे। क्या सिर्फ इनकम ही सफिशियंट है? भाई अगर किसी देश में लोग कम पढ़े लिखे हैं, उस देश में इन्फेंट मॉर्टेलिटी, इन्फेंट मॉर्टेलिटी जो रेट है वो बहुत हाई है, जो सेक्स रेशियो है वो लड़कियों का बहुत कम है, बहुत कम है, तो ऐसा देश डेवलप्ड होना माना जाएगा। मतलब इनकम अच्छी है, इनकम अच्छी होने से अगर उस देश में जो सिटीजन हैं वो खुश नहीं है, है ना, वहां का जो हेल्थ केयर सिस्टम है वो ठीक नहीं है, तो वो कैसा डेवलपमेंट है, ठीक है ना। तो देखो, when we looked at the individual aspirations and goals, we found that people not only think of better income, है ना, apart from this but also have a goal such as security, respect for others, equal treatment, freedom etcetera in mind, ठीक है ना। तो ये याद रखना आपको, तो अदर गोल्स भी होते हैं। So when we think of nation और region, we may besides average income think of the other equally important attributes. So what could these attributes be? तो वो कौन कौन से एट्रीब्यूट्स हो, हो सकते हैं? तो देखो यहाँ पर, तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं। अच्छा ये याद रखना कि यहाँ पर ये जो पूरे डेटा है कौन निकालता है, apart from income other goals भी होते हैं, पता चल गया आपको, है ना। तो ये डेटा जो है कौन निकालता है, तो याद रखना ये निकालता है डेटा यूएनडीपी, है ना। और ये किसमें निकालता है, इसकी रिपोर्ट आती है एचडीआई, है ना, human development index. ये पूरा इंडेक्स पब्लिश करता है ये यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम। और ये जो है क्या करता है, अपार्ट फ्रॉम इनका इनकम तो लेते ही है, इनकम के अलावा क्या लेता है ये, ये बहुत सारे जो क्राइटेरिया हैं जो किसी भी कंट्री का बताते हैं कि हाँ क्या कंडीशन है, उसका हेल्थ केयर सिस्टम कैसा है, वहां पे क्वालिटी कैसी है, वहां पे जो बच्चे हैं वो कितने बच्चे स्कूल भी जा रहे हैं नहीं जा रहे, नेट अटेंडेंस रेशियो, वहां पे लोग पढ़े लिखे कितने, पढ़ना लिखना किसको आता है, लिटरेसी रेट, तो ये सब भी जो है यहाँ पर ये कंसिडर करता है अपार्ट फ्रॉम द इनकम, ठीक है। चलिए तो देखो, indicates that the number of children that die before the age of, हाँ इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट की सिंपल से अगर हम बात करूं तो उसका मतलब क्या होता है कि 1000 बच्चे जो है पैदा हुए और एक साल का क्रॉस होने से पहले, एक साल की जो एज है वो क्रॉस होने से पहले कितने बच्चों की जो है मृत्यु हो जाती है या फिर उनकी डेथ हो जाती है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम जो है इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट बोलते हैं। अच्छा, इसको कैलकुलेट करने का लॉजिक क्या है, तो बेसिकली किसी भी देश का जो इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट जो होता है वो क्या शो करता है कि उस देश की जो कंडीशन है, हेल्थ केयर कंडीशन जो है वो कैसी है। जैसा हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में सबसे लो किसका है, केरला का है। तो केरला की जो स्टेट गवर्नमेंट है, बेसिकली जो हेल्थ केयर सिस्टम होता है वो स्टेट का पार्ट होता है। तो केरला, केरला की जो हेल्थ केयर सिस्टम जो है ना वो काफी अच्छा है, तो वहां पर जो इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट जो है बहुत कम है, है ना। अब तो बहुत कम हो गया, नाम मात्र का हुआ, हजार में से एक या दो बच्चे मरते होंगे, नॉर्मल है वो, है ना। अगर हम बात करें बिहार की, बिहार में बहुत आई है, राजस्थान, हरियाणा में, ये इधर जो है थोड़ा सा ज्यादा देखने को मिलता है, ठीक है ना। लिटरेसी रेट की बात करें तो लिटरेसी रेट बहुत सिंपल है कि लिटरेसी रेट में क्या आता है, ऐसा कोई बड़ी बड़ी डिग्रियां नहीं आती इसमें, किसी भी इंसान को पढ़ना आता है, लिखना आता है, अपने साइन करने आते हैं, उसको हम लिटरेट बोल देते हैं, है ना। और यहां पर कैलकुलेट कब करते हैं हम, तो कोई भी बच्चा जो है सात साल से ऊपर का हो जाता है, मतलब जो भी एज ग्रुप के लोग हैं वो सात साल से जब ऊपर के हो जाते हैं, सात या सात साल से ऊपर के जब हो जाते हैं तब हम जो है कैलकुलेट करते हैं, मतलब सात साल के नीचे वाले बच्चे जो है इसमें नहीं आएंगे लिटरेसी रेट में, ठीक है। चलिए नेट अटेंडेंस रेशियो क्या है, तो देखो जो आप बोल सकते हो, हाँ चौदह साल तक के बच्चे जो हैं, छह से चौदह साल तक के जो बच्चे हैं बेसिकली देख लेना एक बार डेटा, यही है छह से दस साल या वैसे मेरे हिसाब से दस होना चाहिए था, है ना। हाँ तो भाई जो छह से चौदह साल तक के जो बच्चे हैं बेसिकली, है ना, ये टोटल बच्चे हैं और उनका जो रेशियो है इतनी पॉपुलेशन में कितने बच्चे स्कूल जा रहे हैं, कितने बच्चे स्कूल अटेंड कर रहे हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, नेट अटेंडेंस रेशियो बोलते हैं, है ना। तो वही लिखा हुआ है, it is the total number of children of age group of 14 and 15 years attending the schools as a percentage of total number of children in the same age. मतलब उस एज के 14-15 साल की जो सेम एज के जितने टोटल बच्चे हैं उसमें से जो है कितने बच्चे जो है स्कूल अटेंड कर रहे हैं या फिर जाते हैं स्कूल, उसका जो रेशियो है उसको हम क्या बोलते हैं, नेट अटेंडेंस रेशियो बोलते हैं। तो ये भी बेसिकली काइंड ऑफ क्या दिखाता है, उस देश का जो एजुकेशन सिस्टम है वो कैसा है, है ना। क्या ये लोग जो है काफी आप बोल सकते हो एक्टिव हैं अपने सिटीजन्स की एजुकेशन को लेके, तो ये सारी जो चीजें शो करता है डेटा ये, ठीक है ना। चलिए और देख लेते हैं, है ना। तो यहाँ पर थोड़ा डेटा दिखाया गया है, तो डेटा आप खुद भी देख सकते हो। देखो यहाँ पर per capita income of selected states, तो यहाँ पर देखोगे ना पर कैपिटा इनकम, तो in terms of per capita income, per capita income of Haryana is more than Kerala, लेकिन फिर in case of the HDI index Kerala is ahead of every states in India, because वहां पर जो और चीजें हैं लाइक लिटरेसी रेट हो गई, वहां की वहां का जो सेक्स रेशियो हो गया, वहां का इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट हो गया, वो सबसे ज्यादा इंप्रूवमेंट, मतलब सबसे ज्यादा अच्छा है वहां पर। ये सारी चीजें बहुत अच्छे लेवल की हैं, उन्होंने एचडीआई को बहुत अच्छे से मेंटेन किया है, ठीक है ना। तो यहाँ पे डेटा दे रखा है, है ना। टेबल 1.4 क्या शो कर रही है, तो some comparative data on the Haryana, Kerala and Bihar. तो यहाँ पर देखोगे ना इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट हरियाणा को देखो 30 है ना, और केरला का सिर्फ 10 है, है ना। और, और हाँ, डेटा आपकी बुक में जो दे रखा हो latest डेटा पे जाना, डेटा कभी गलत नहीं होता, डेटा हमेशा अपडेटेड, मतलब डेटा अपडेटेड नहीं होता, और अपडेटेड डेटा को आप ऐसा नहीं बोल सकते गलत है, ठीक है ना। तो ये डेटा जो आपकी बुक में दे रखा हो latest डेटा हो उसको लिख लेना, है ना। बिहार का पैंतीस है, बिहार का तो बहुत ज्यादा हाई है। लिटरेसी रेट की बात करें 2011 का डेटा बेसिकली है, है ना, और ये 2017 का है। दो 2011 की डेटा की हम बात करें तो हरियाणा का 82% था, है ना, लिटरेसी रेट। और अगर आप देखोगे केरला का, केरला का 94% और केरला का अभी रिसेंट में रिसेंट में शायद 98% से ऊपर है लिटरेसी रेट जो है। गोवा का भी 99% है, 98% है। तो यहाँ पर काफी ज्यादा है बेसिकली, छोटे छोटे स्टेट्स है ना, इनका लिटरेसी रेट काफी इंप्रूव हुआ है, ठीक है। तो now we are in 2023, तो 2011 का डेटा है, तो अभी काफी इंप्रूव भी हुई होंगी चीजें, ठीक है ना। और हाँ, सेक्स रेशियो की हम बात करें तो सेक्स रेशियो शायद मैंने अभी जो latest डेटा पढ़ा था तो हजार से ऊपर हो गया है, मतलब जो फीमेल्स हैं वो फाइनली मेल से ज्यादा हो गई हैं, ऐसा कुछ डेटा आया था अभी रिसेंट में, ठीक है ना। चलिए अच्छा, यहाँ पे सेक्स रेशियो का शायद मैंने आया, हाँ सेक्स रेशियो को भी देख लो थोड़ा सा। तो देखो यहाँ पर सेक्स रेशियो का मतलब क्या है कि पर 1000 मेल में, पर 1000 मेल में जो मेल है, मेल्स है, उन पर, उनसे अगर कंपेयर करें तो उनके कंपैरिजन में जो फीमेल्स हैं वो कितनी है, उनके नंबर्स कितने हैं, ठीक है। तो जैसे हजार हमने यहाँ पर मेल्स को खड़ा किया, तो अब हम हजार किसी भी जगह के ले लेंगे, किसी भी जगह के हजार मेल्स को हम ले लेंगे, तो उस जगह पर अगर हम कंपेयर करें इन हजार मेल्स को तो उनके कंपैरिजन में फीमेल्स कितनी है, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, सेक्स रेशियो बोल देते हैं, लिंग अनुपात इसे हिंदी में बोलते हैं, ठीक है, सिंपल है ये, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट के बारे में। अच्छा, ये मैंने आपको बता दिया ऑलरेडी, वो जो सारी जो डेटा है वो यही निकालती है, है ना। तो even though the level of income is important yet it is an inadequate measure of the level of development. मतलब यहाँ पे इन्होंने बोला कि देखो इनकम ठीक है, इनकम बहुत इंपॉर्टेंट है, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, बट हाँ सब कुछ इनकम नहीं होती, इनकम के अलावा भी काफी सारी चीजें होती हैं, है ना। तो यहाँ पर इन्होंने अलग अलग जो यूएनडीपी है, बेसिकली अलग अलग जो डेटा है, अलग अलग जो चीजें होती हैं एजुकेशन लेवल पे, हेल्थ लेवल पे, पर कैपिटल लेवल पर, तो वो पब्लिश करती रहती है, ठीक है ना। चलिए अच्छा, तो इनकी रिपोर्ट आप देख सकते हो, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट। तो भाई अभी एक क्वेश्चन भी आया था कि इंडिया से बेटर जो एशिया में कंट्री है, इंडिया से बेटर किसने किया? भाई इंडिया से बेटर जो है श्रीलंका था। श्रीलंका इन टर्म्स ऑफ आप बोल सकते हो gross GNI, gross national income जो होती है, बेसिकली ग्रॉस नेशनल इनकम है जो इंडिया की टोटल इनकम है, प्लस जो एनआरआई रह रहे हैं बाहर, उनकी भी जो इनकम है इसमें काउंट हो जाती है, ठीक है ना। और यहाँ पर लाइफ एक्सपेक्टेंसी बर्थ वो देख लो, इसका Sri Lanka is better than India, है ना। तो लिटरेसी रेट देख लो, Sri Lanka is better than India. India का तो बहुत कम था, 74, नहीं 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 2005 का 62 है, 2011 का 74% था, और अभी का जो आया शायद वो 82 से ऊपर है, लेकिन इनका 91% है, है ना। S J rank in the world तो 73, इनकी 135। तो ये देख रहे हो आप, मतलब Sri Lanka is better than India, ठीक है। So life expectancy at birth denotes as the name suggest average expected length of life of person at the time of birth, है ना। तो बेसिकली यहाँ पर लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट क्या है कि भाई जब कोई इंसान पैदा हुआ है उसके बाद वो कितना जी जाएगा, वो एवरेज जो होता है ना, कितना एवरेज इंसान जीता है किसी भी देश में, तो इंडिया का बहुत कम आया था, लाइक इंडिया का कितना था, इंडिया का जो है यहाँ पर 66 था, है ना। और जैसे हम बात करें जापान वगैरह का तो उनका 80 से ऊपर है, 82, 88 ऐसा है इनका, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब एक एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है body mass index. Body mass index क्या होता है? तो बेसिकली यहाँ पर आपको वेट के, आपका जो वेट है उसके अकॉर्डिंग आपको बताया जाता है आपका कितना वेट है, तो आप नरिश हो, माल नरिश हो, क्या नरिश्ड हो या फिर माल मेल नरिश्ड हो, तो ये सारी जो चीजें बता दी जाती हैं। तो बेसिकली बीएमआई एक इंडिकेटर होता है जो आपकी हेल्थ को शो करता है, है ना। और इसको हम कैलकुलेट कैसे करते हैं, तो to take the weight of the person, मतलब पूरा आप अपना वेट ले लो, है ना, इन केजी, किलोग्राम में लेना है, केजी में लेना है, then take the height in metres, height को मीटर्स में लेना है, है ना। So divide the weight by the square of the height, और जो आपके हाइट मीटर्स में लिया उसको स्क्वायर करके आपको जो है वेट से जो है डिवाइड करना है, तो आपको जो भी कैलकुलेट होगा वो बताना है आपको, और आपको आज कैलकुलेट भी करना है कि आपका बीएमआई क्या है, ठीक है ना। और हाँ, यहाँ पे एक शो कर रहा है कि देखो ये जो फिगर है, अगर आपका जो बीएमआई है 18.5% से कम है तो इसका मतलब आप मेल नरिश्ड हो, आपको खाने पीने की जरूरत है, अपना वेट बढ़ाओ, खाओ पियो, मौज करो, है ना। और इन केस अगर आपका 25 से ऊपर है तो आप ज्यादा ही कुछ मोटे हो गए हो, आप ज्यादा ही हेल्दी हो गए हो, ज्यादा ही अच्छे खाते खाते पीते घर के हो आप, है ना। तो थोड़ा सा कंट्रोल करो, एक्सरसाइज करो, योगा करो, पतले हो जाओ। हाँ, सबसे परफेक्ट कौन सा होता है तो 18.5 से 25 का, है ना। सो बिटवीन 18.5 एंड 25, तो ये जो बीएमआई होता है ये नंबर परफेक्ट होता है कि हाँ आपकी हेल्थ जो है बिल्कुल ठीक है ना, आप ज्यादा मोटे हो ना ज्यादा पतले हो, ना आप ज्यादा बहुत ज्यादा नरिश्ड हो ना मेल नरिश्ड हो, ठीक है। तो ये होता है बीएमआई।
ठीक है, चलिए आप सबको जो है एक बारी कैलकुलेट भी करना है। अच्छा, पब्लिक फैसिलिटीज क्या होती है? पब्लिक फैसिलिटीज क्या होती है? तो, तो पब्लिक फैसिलिटीज नॉर्मल चीज जो होती है, जो हम सारे पब्लिक जो होते हैं उनको चाहिए चाहिए होती है। मतलब एक जो होता है ना, एक इंफ्रास्ट्रक्चर जो होता है बेसिकली, है ना, कि अगर किसी भी देश में कोई रह रहा है नागरिक, कोई आम आदमी रह रहा है, पब्लिक रह रही है, तो उसको लिए क्या चाहिए, उसको चाहिए क्या भाई? उसको काइंड ऑफ पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, हेल्थ केयर चाहिए उसे, रोड चाहिए उसे, रेलवे, एयरपोर्ट, है ना, इलेक्ट्रिसिटी, ये सब क्या हो जाती है, ये सब बेसिक पब्लिक फैसिलिटीज हो जाती हैं, है ना। और किसी भी देश की जो पब्लिक फैसिलिटीज हैं उस देश के जो इकोनॉमी है उसको आगे बढ़ाने में जो है सबसे ज्यादा हेल्पफुल रहती है। तो यही होती है पब्लिक फैसिलिटीज, ठीक है ना। So these are the services provided by the government to the citizens. और हाँ, ये जो सर्विसेज होती हैं हर कोई इंसान अफोर्ड नहीं कर सकता प्राइवेटली, तो यहाँ पर गवर्नमेंट जो है प्रोवाइड करवाती है, because we are a mixed economy, है ना, सोशलिस्ट और कैपिटलिस्ट दोनों है हमारे में। तो यहाँ पर गवर्नमेंट का जो कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, लाइक इलेक्ट्रिसिटी हो गया, इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, लाइक रोड्स वगैरह। अब रोड्स पब्लिक थोड़ा बनाएगी, ऑल्दो पैसा तो हमारा होता है लेकिन कलेक्टिवली होता है ना, टैक्स का पैसा होता है, किसी से ऐसा थोड़ा ना लिया जाता है कि आपके सामने आ, की सड़क जो है आप बनवाओगे, आपके घर के सामने की सड़क आप बनवाओगे, भाई वो तो सरकार बनवाती है, सिंपल is that, ठीक है ना। चलिए <clears throat> आगे बात कर लेते हैं सस्टेनेबिलिटी, ये आखिरी टॉपिक है, लास्ट टॉपिक है सस्टेनेबिलिटी, सस्टेनेबिलिटी ऑफ डेवलपमेंट। ऐसे बोलते हैं हम सतत पोषणीय विकास हिंदी में, क्योंकि मैं हिंदी मीडियम में पढ़ाता हूं तो शायद कुछ बच्चों को पता होगा। तो सस्टेनेबिलिटी डेवलपमेंट की बात करें, sustainable development की बात करें तो उसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब सिंपल सा होता है कि हम अपनी नीड्स के अकॉर्डिंग जो है अपने रिसोर्सेज को यूटिलाइज करें, और हमें रिसोर्सेज को ऐसे यूटिलाइज करना चाहिए कि वो लॉन्ग टर्म के लिए सस्टेनेबल हो। और हमें अपने फ्यूचर की जनरेशन का याद रखना चाहिए, हमें फ्यूचर की जनरेशन का जो है ध्यान रखना चाहिए, है ना। उसके बाद जो है हमें रिसोर्सेज का, जितने भी रिसोर्सेज हैं उन्हें जो है यूटिलाइज करना चाहिए। और हमें एक चीज और करनी चाहिए कि हम जो हम रिसोर्सेज का यूज कर रहे हैं उससे ये भी पता, मतलब ये भी देखें साथ के साथ कि भाई उससे पर्यावरण जो है हमारा, हमारा जो एनवायरनमेंट है उसे तो कोई नुकसान नहीं हो रहा। तो ये होता है sustainable development, ठीक है ना। तो देखो sustainable development is defined as a development that meets the needs of the present without compromise the availability of future generation. मतलब हम अपनी प्रेजेंट की जो डिमांड्स हैं, है ना, हम रिसोर्सेज को यूटिलाइज करके अपने प्रेजेंट की डिमांड्स पूरी कर रहे हैं without compromising the ability of the future. मतलब फ्यूचर की जनरेशन से हम कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहे, उनके लिए हम छोड़ के जाएंगे, ठीक है। चलिए तो देखो, scientist have been warning that the present types and level of development are not sustainable. और जो साइंटिस्ट हैं बड़े-बड़े, जो जिन्हें नॉलेज है बहुत सारी चीजों की, तो वो कहते हैं कि आज के टाइम पर हम जिस तरीके से जो है रिसोर्सेज का एक्सप्लॉयटेशन कर रहे हैं ना, तो हम जो है सस्टेनेबल चीजों को, sustainable development तो बिल्कुल नहीं कर रहे हैं, है ना। तो यहां पर देखो बताया गया some of the example are over use of ground water. हमने क्या किया भाई, आप देखोगे दिल्ली जितनी मेट्रो सिटीज है यहां पर ग्राउंड वाटर जो है नील हो चुका है, क्योंकि भाई इतने सारे डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स हैं, हर जगह कंक्रीट की सड़कें हैं। अब ग्राउंड वाटर चार्ज तो होता है ना, बारिश तो होता है, बारिश का पानी जो है कंक्रीट की सड़कों पर गिरता है, चार्ज कैसे होगा, है ना। दूसरा क्या है, exhaustion of the natural resources. हमने नेचुरल रिसोर्सेज को बहुत ज्यादा एग्जॉस्ट किया, मतलब जितनी जरूरत थी उससे कई गुना ज्यादा कर लिया है। और जैसे आपने देखा होगा ना, गांधी जी ने एक स्टेटमेंट दिया था कि जितने भी रिसोर्सेज हैं वो सफिशिएंट है हमारे यूज के लिए, है ना, और वो किसी के एक्सप्लॉइटेशन के लिए नहीं बने हैं, समझ में आ गया ना? तो अभी आप देख रहे हो ना ये इतना ज्यादा लैंडस्लाइड्स वगैरह हो रही हैं इधर, क्यों हो रही हैं भाई? तो वही है ना कि आप जितना आपने दिया, आपने लिया है ना, उतना आपको भुगतना भी पड़ेगा, है ना। गिव एंड टेक वाला सिस्टम है, ठीक है। तो कर्मा भाई, कर्मा होता है, है ना। चलिए तो भाई इसी के साथ क्या हुआ, इसी के साथ हमारा जो खूबसूरत सा चैप्टर है इसका अंत हुआ। आई होप सारे, सारी जो चीजें, सारे कॉन्सेप्ट जो है आपको समझ में आ गए होंगे। तो अब हम मिलेंगे अगली क्लास में एक नए One Shot के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।